स्टूडेंट्स, आज हमने नेक्स्ट स्टार्ट करना है। जैसे कि मैंने आपको कल कुछ दो दिनों में प्रीवियस लेक्चर्स रिवाइज़ करने को दिए थे, जिसमें आपने VB के इंटरफेस को देखा है कि Visual Basic में कैसे हम डिफरेंट पार्ट्स बनाते हैं, कैसे हम उस पर कंट्रोल्स लगाते हैं। I hope वो सबको समझ आ गए होंगे। अगर नहीं है तो आप मुझसे क्वेश्चन करें। आप लोगों ने कोई क्वेश्चन नहीं किया, I don't know आप लोग देख नहीं रहे या आप लोगों को समझ आ गया है। अब आज हमने Visual Basic में Programming करना सीखना है, कोडिंग कैसे करते हैं Visual Basic में, अब वो हमने सीखना है। अब कोडिंग करने के लिए हमारे पास आप लोगों ने सी प्लस प्लस पढ़ी हुई है, तो बहुत सारी चीज़ें रिवाइज़ होंगी, तो उनको मैं बहुत डिटेल में नहीं बताऊंगी ताकि हमारा टाइम कम लगे और हम ज़्यादा चीज़ें कवर कर सकें। अब Programming in Visual Basic में बेसिकली Visual Basic की Programming सेम ही होती है, हमने सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस लिखनी होती हैं, लेकिन ये आपको बहुत ईजी लगेगी क्योंकि जब आप इसमें कोड लिख रहे होते हैं तो बहुत सारे इवेंट्स, बहुत सारे फंक्शंस वो हमें पहले ही ऑप्शन में दे रहा होता है, जैसे कि आपने विजुअल इसका इंटरफेस देखा हुआ है वहाँ पे। तो पावरफुल लैंग्वेज है Visual Basic क्योंकि इसमें बहुत सारी बिल्डिंग चीज़ें मौजूद हैं, हम उनको सिर्फ यूज़ कर रहे होते हैं। तो जैसे कंट्रोल्स है, आप लोगों ने बटन ड्रॉ करना सीखा है, टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ करना सीखा है, ऑप्शन बटन ड्रॉ करना सीखा है। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके कोड हमें लिखने नहीं पड़ते, वो कोड पहले से हमें लिखे हुए मिलते हैं, हम सिर्फ उनको यूज़ कर रहे होते हैं। अब कुछ और स्टेटमेंट्स, कुछ कंटेंट्स हैं जो हम यूज़ करते हैं। उनमें सबसे पहले हमारे पास कीवर्ड्स और रिजर्व वर्ड्स आते हैं। ये भी आप पढ़ चुके हैं कि कीवर्ड्स और रिजर्व वर्ड्स क्या होते हैं। प्री डिफाइंड मीनिंग होता है जिनका लैंग्वेज के अंदर, जिनका स्पेशल पर्पस होता है, उनको हम कीवर्ड्स कहते हैं या रिजर्व वर्ड्स कहते हैं। जैसे सी में और सी प्लस प्लस में हमारे पास रिजर्व वर्ड्स हैं, वैसे ही Visual Basic में भी कुछ रिजर्व वर्ड्स हैं। जैसे ये विंडो जब आप ओपन करते हैं तो इसमें प्राइवेट लिखा हुआ आ रहा है, सब लिखा हुआ आ रहा है, एंड सब लिखा हुआ आ रहा है। ये सारे रिजर्व वर्ड्स हैं जिनके पहले से मीनिंग लैंग्वेज को, हमारे सॉफ्टवेयर को पता है प्राइवेट का क्या मीनिंग है, सब किस लिए यूज़ होता है, एंड सब किस लिए यूज़ होता है, कमांड वन क्लिक का फंक्शन किस लिए यूज़ होता है। तो ऐसे वर्ड्स जिनके प्री डिफाइंड मीनिंग लैंग्वेज में मौजूद हैं वो हमारे पास कीवर्ड्स या रिजर्व वर्ड्स कहलाते हैं। ओके, ये आप लोग इसको डिटेल में पढ़ें भी ताकि आपको अगर कोई कंफ्यूजन है तो पूछ लें। मैं इनको सिर्फ ब्रीफली एक्सप्लेन करूँगी। इसके बाद आपके पास डेटा टाइप्स हैं। डेटा टाइप्स में हमने, आप लोगों ने पढ़ा हुआ है कि ये हमें बताता है सेट ऑफ वैल्यूज़ और set of operations. Data type आपने सी प्लस प्लस में सी में पढ़ी है, int, float, double, real data types पढ़ी हैं, करेक्टर। अब वैसे ही यहाँ पे भी हमारे पास डेटा टाइप्स होती हैं। जब हमने Variable बनाने हैं तो हमने बताना है कि उस Variable की डेटा टाइप क्या है, वो कौन सी वैल्यूज़, कौन सा डेटा अपने अंदर स्टोर करेगा और उन वैल्यूज़ पे हम कौन से ऑपरेशन कर सकते हैं। तो डेटा टाइप की जो डेफिनेशन है वो क्या है, data type defines a set of Values and set of operation on those values कि हम कौन सी वैल्यूज स्टोर कर सकते हैं और उन वैल्यूज़ पे हम कौन से ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हैं। ये हमारे पास डेटा टाइप वेरी डेटा टाइप की हमारे पास ये एक्सप्लेनेशन होती है। इसके बाद हम वैल्यूज जब इनपुट लेते हैं तो वेरिएबल्स में स्टोर करनी है तभी हमें डेटा टाइप बतानी है। जब हम आउटपुट दे रहे होते हैं तो तभी हमें उसकी डेटा टाइप बतानी होती है, क्योंकि डिफरेंट डेटा हम कंप्यूटर में स्टोर कर रहे होते हैं। तो तकरीबन हाँ, जितनी डेटा टाइप्स आपने पहले यूज़ की हैं वही data types integer, string, character, float वो सारी यहाँ पे भी यूज़ हो रही होंगी हमारे Visual Basic में। अब यहाँ पे कुछ नई भी होंगी, उनको भी हम देख लेते हैं कि हमारे पास डेटा टाइप्स कौन कौन सी हैं। सबसे पहले बाइट है, बाइट जो कि एट बिट्स लेगा और इसमें कितने bytes are whole numbers between zero and two fifty five. आप ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव तक जो होल नंबर्स हैं वो आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। उसके बाद आपके पास बूलियन एक डेटा टाइप होती है जो दो बाइट्स लेती है। इसमें दो आंसर्स होते हैं, येस और नो, ट्रू और फॉल्स। तो इसमें दो ऑप्शन जब आपके पास हों, जैसे अगर आप जैसे कोई क्वेश्चन आपने पूछा है are you like are you married, तो इसका आंसर होगा येस और नो, ठीक है, ट्रू और फॉल्स। तो इस तरह की जितनी डेटा आपने अगर लेना हो तो हम वहाँ पे बूलियन डेटा टाइप दे देते हैं। ऐसे डेटा टाइप जिसमें सिर्फ दो ऑप्शंस आ सकती हैं और उसमें से कोई एक सिलेक्ट करनी है, और ये कितनी बाइट्स लेता है, टू बाइट्स लेता है। इसके बाद इंटीजर है, इंटीजर में न्यूमेरिक वैल्यूज आती हैं विद नो डेसिमल पॉइंट, और वही रेंज है इसकी जो आपने पहले सी प्लस प्लस में पढ़ी है। इसके बाद लॉन्ग है, ये भी इंटीजर की ही फर्दर टाइप होती है, लेकिन इसमें कितनी बाइट्स आ रही होती हैं, फोर बाइट्स, और इसकी रेंज ज़्यादा हो जाती है विद रिस्पेक्ट टू इंटीजर। इसको लॉन्ग इंटीजर भी कहा जाता है। उसके बाद सिंगल है, सिंगल आपके पास यहाँ पे फ्लोट को रिप्रेजेंट कर रहा है, जो आपने फ्लोट पढ़ा था जिसमें फोर बाइट्स आती हैं और न्यूमेरिक वैल्यूज आती हैं विद डेसिमल पॉइंट, तो ये आपके पास फ्लोट की जगह यहाँ पे सिंगल यूज होता है। उसके बाद डबल है, और डबल आपका रिप्रेजेंट कर रहा है फ्लोट की ही सेकंड टाइप को, जिसमें एट बाइट्स वो लेता है और उसमें आपके पास रेंज ज़्यादा हो जाती है, ये फिफ्टीन डिजिट्स ले सकता है। इसमें सिक्स डिजिट आते हैं आफ्टर पॉइंट, इसमें फिफ्टीन डिजिट्स आ सकते हैं आफ्टर पॉइंट। और उसके बाद करेंसी है, करेंसी आपके पास एट बाइट्स लेगा और इसमें भी डॉलर्स अमाउंट आएंगी। जब आप कहेंगे कि कोई अपने करेंसी इंटर करनी है तो आप यहाँ पे करेंसी लिख सकते हैं। इसके बाद आपके पास स्ट्रिंग है और स्ट्रिंग में टेन एंड मोर बाइट्स आ सकती हैं, और स्ट्रिंग आपको पता है क्या होता है, कलेक्शन ऑफ करेक्टर्स, और इसमें कितने करेक्टर्स आ सकते हैं, ज़ीरो से लेकर sixty five thousand five hundred characters इसमें आ सकते हैं। और करेक्टर्स क्या होते हैं, अल्फ़ाबेट्स भी हो सकते हैं, नंबर्स भी हो सकते हैं, कोई सिंबल्स भी हो सकते हैं जिनको आपने सिंगल कोट या डबल कोट के अंदर लिखा होता है और वो आपके पास स्ट्रिंग कहलाते हैं। उसके बाद डेट भी इसमें होती है, it is use to store date and time values, eight bytes लेगा और वेरिएंट सिक्सटीन बाइट्स लेता है और वेरीज करता है। और अगर Visual Basic अब आपको ये एडवांटेज प्रोवाइड कर रहा है कि आपने एक वैल्यू इनपुट लेनी है, यूज़र से कहना है कि इंटर वैल्यू, आपको नहीं पता कि यूज़र क्या इंटर कर, आप वैसे यूज़र से कोई मैसेज ले रहे हैं, वो नंबर इंटर कर दे, वो टेक्स्ट इंटर कर दे, वो कोई स्पेशल सिंबल इंटर कर दे, वो डेट इंटर कर दे, यूज़र ने कुछ भी इंटर करना है। जैसे पासवर्ड हम जब यूज़र से पूछते हैं तो वो कुछ भी इंटर कर सकता है अपना पासवर्ड सेव करने के लिए। तो आपको डेटा टाइप जब क्लियर नहीं होती कि आपने कौन सी डेटा टाइप रखनी है अपने Variable की या उसमें किस तरह का डेटा इनपुट में आएगा, आप वेरिएंट लिख देते हैं। वेरिएंट का मतलब है कि किसी भी किस्म का जो डेटा आएगा, वो इंटीजर हो, वो करेंसी हो, वो स्ट्रिंग हो, वो डबल हो, वो उसको अपने अंदर सेव कर लेगा। नेक्स्ट हमारे पास जो है वो है वेरिएबल्स। वेरिएबल्स बेसिकली ये आपने सी प्लस प्लस में भी पढ़ा है कि नेम्ड मेमोरी लोकेशन होते हैं जिसकी value during program execution change हो जाती है। आप जब प्रोग्राम लिखते हैं तो आप इसकी वैल्यू को चेंज कर सकते हैं प्रोग्राम एग्जीक्यूशन। मीन जब आप Variable बनाते हैं, अपने इनपुट में वैल्यू लेनी है तो वो वैल्यू एक दफ़ा आपने प्रोग्राम एग्जीक्यूट किया है तो वो वन इंटर हुई है, दूसरी दफ़ा आपने प्रोग्राम इंटर किया है तो वो टू इंटर हुई है, थ्री इंटर हुई है। So variable is a named memory location, ये आपके पास फिगर बनी है। ये जो मेन मेमोरी है रैम, क्योंकि कंप्यूटर में जब भी कोई डेटा प्रोसेस होता है तो पहले किस में जाता है, रैम में। तो ये रैम है, इसमें एक प्लेस आपके डेटा को मिलेगी। लाइक मैंने मार्क्स स्टोर करने हैं अगर किसी स्टूडेंट के, तो ये स्पेस उसके लिए रिजर्व होगी। ये वो नेम्ड मेमोरी लोकेशन है जिसका नाम हमने क्या रखा है, मार्क्स। तो वो मार्क्स जो इसका हमने नाम रखा है वो बेसिकली Variable है, Variable नेम है। और इसका एड्रेस जो होगा वो मार्क्स से पता चलेगा। जब हम मार्क्स लिखेंगे तो वो जाके डायरेक्टली इसको एक्सेस करें। और इसके अंदर जो वैल्यू स्टोर होती है उसको हम क्या कहते हैं कि ये इसका कंटेंट है, ये इसका आइटम है या मेंबर है, और ये हमारी कंप्यूटर मेमोरी मीन रैम है जिसमें जाके डेटा को उसने स्टोर करना है। इसके बाद इन्हीं चीज़ों को एक्सप्लेन करने के बाद रूल्स फॉर Variable नेम्स, ये भी आपने पढ़े थे, सेम वही रूल यहाँ पे भी लगेंगे। Variable नाम जब आपने रखना है तो कुछ रूल्स को फॉलो करना है। May consist of 255 characters, ठीक है, और इसमें लेटर्स, नंबर और अंडरस्कोर, देखें वही रूल्स हैं। अगर अभी आपने पढ़ा है सी प्लस प्लस तो आपको याद होने चाहिए। 255 कैरेक्टर्स मैक्सिमम आ सकते हैं, लेटर, नंबर्स और अंडरस्कोर आ सकता है, और first variable must be a letter, ठीक है। शुरू में सिर्फ आपके पास लेटर आ सकता है। अब यहाँ पे अंडरस्कोर की भी कंडीशन ख़त्म हो गई। सी प्लस प्लस में और सी में आपने पढ़ा था कि पहला जो है वो लेटर होना चाहिए या अंडरस्कोर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो फर्स्ट डिजिट है एफ एम हमेशा क्या होना चाहिए, लेटर होना चाहिए।
ये आप nine minute home to K G लिखेंगे तो ये गलत हो जाएंगे। Blank spaces are not allowed, यही आपने पहले भी पढ़ा था कि आप माई स्पेस Variable नहीं लिख सकते, आपको इनको ज्वाइन करके लिखना है। Both upper and lower cases are allowed, ठीक है। और reserve words can not be used, variable can be declared only for one data type. ये वही रूल्स हैं ऑलमोस्ट जो आपने सी प्लस प्लस में पढ़े हैं कि जब भी आपने Variable को नाम देना है तो इन बातों को माइंड में रखना है। इसके बाद हमारे पास है Variable Declaration। जब हम Variable का नाम और उसकी डेटा टाइप स्पेसिफाई करते हैं तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं कि हमने अपने Variable को डिक्लेयर करवाया है और it's a Variable Declaration process. तो Variable Declaration process में आपके पास बेसिकली नेम और डेटा टाइप आप बताते हैं। अब यहाँ पे पहले आप लोगों ने पढ़ा था इंट आगे स्पेस Variable नेम या हम डेटा टाइप लिखते हैं फ्लोट, मार्क्स या एवरेज और सेमीकॉलन। तो यहाँ पे इसका डिफरेंट है। तो इसमें हम दो चीज़ें name of the Variable specify करते हैं और data type of the Variable को स्पेसिफाई करते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास क्या आ जाता है, इसमें डिम का कीवर्ड यूज़ होता है डेटा टाइप को डिक्लेयर करवाने के लिए या Variable को डिक्लेयर करवाने के लिए। और dim stands for dimension, dim stands for dimension. ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आप लोगों ने अब साथ साथ समझनी है और याद भी रखनी है, क्योंकि अभी आप लोगों के जो सीनियर्स का प्रैक्टिकल हुआ है वो पूछ रहे थे what dim stands for what, या हम Variable डिक्लेयर करवाने के लिए क्या यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, डिम का कीवर्ड। और इसका सिंटैक्स जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कोडिंग के लिए, Programming के लिए आपके पास होती है कि आपने बताना है, तो सिंटैक्स क्या है Variable डिक्लेयर डिक्लेयर करवाने का। जब आप Variable डिक्लेयर करवाते हैं तो आप मेमोरी में एक स्पेस बना देते हैं जो कि रिजर्व हो जाती है उस Variable के लिए। तो आप लिखते हैं डिम, डी आई एम. अब ये इसमें स्मॉल और कैपिटल आप लिखते हैं तो वो खुद ही उनको जो Variable फंक्शन आपके पास कीवर्ड होते हैं उनको वो ऑटोमेटिकली ऑटो करेक्ट कर देता है। फिर Variable नाम जो भी आप रखेंगे और उसके बाद एज is another keyword और उसके बाद आप लिखते हैं डेटा टाइप, ठीक है। और डेटा टाइप्स जो हमने पढ़ी हैं अभी पीछे उन्हीं में से आप लिखते हैं। तो ये देखें एग्जांपल्स उन्होंने दी हुई हैं, डिम कीवर्ड, मार्क्स Variable नाम और उसके बाद एज अगेन कीवर्ड और इंटीजर क्या है, data type. Dim marks as integer, dim average as single, ये फ्लोट की जगह मैंने आपको बताया कि यहाँ पे सिंगल यूज हो रहा है। डिम एड्रेस एज स्ट्रिंग। तो ये आपके पास Variable डिक्लेयर करवाने के मेथड हैं Visual Basic में।
ओके, Variable declaration के बाद हमारे पास आ जाता है एक और मेथड होता है विद सफिक्स। सफिक्स का मतलब ये है कि आप डेटा टाइप की जगह कोई स्पेशल सिंबल यूज़ कर लेते हो, special character instead of using keyword. आपने डेटा टाइप जैसे पीछे लिखा डिम मार्क्स एज इंटीजर लिखा था, तो आप एज इंटीजर की जगह ये परसेंटेज साइन यूज़ कर सकते हैं। डिम मार्क्स परसेंटेज मीन कि इसकी डेटा टाइप इंटीजर है, ठीक है। तो अब इसमें Variable डिक्लेयर करवाने के दो मेथड्स हैं, एक तो आप डेटा टाइप का नाम लिखते हैं एज ऑपरेटर के साथ, और दूसरा आप क्या करते हैं कि स्पेशल करेक्टर यूज़ कर लेते हैं। अब ये करेक्टर्स भी आपको याद होने चाहिए, इंटीजर के साथ परसेंटेज है, लॉन्ग के साथ एंड का साइन है, सिंगल के साथ एक्सक्लेमेशन मार्क है, डबल के साथ हैश मार्क है, करेंसी के साथ एट द रेट का साइन है और स्ट्रिंग के साथ एस का साइन है। तो ये स्पेशल करेक्टर्स हैं जिनको Declaration के वक्त आप, आप डिम मार्क्स परसेंटेज लिखें या डिम मार्क्स एज इंटीजर लिखें, दोनों सेम होंगे। इसके बाद क्या है, Variable वैल्यू असाइन करना वेरिएबल्स को, assigning value टू वेरिएबल्स। तो वैल्यू असाइन करने के लिए वही मेथड है जो आपने पहले यूज़ किया है, variable name equals to value, variable name equals to expression. अब एक्सप्रेशन इसलिए यहाँ पे लिखते हैं क्योंकि यहाँ पे कोई कांस्टेंट वैल्यू भी आ सकती है या कोई आपके पास इक्वेशन भी आ सकती है, कोई फंक्शन कॉल भी कर सकते हैं आप जो रिटर्न हमें वैल्यू करेगा और उसे हम जी में यूज़ करेंगे। तो इसकी डेफिनेशन में उन्होंने क्या लिखा हुआ है, statement use to assign a value to a variable. ऐसी स्टेटमेंट जो Variable को वैल्यू असाइन कर रही होगी वो क्या कहलाएगी, असाइनमेंट स्टेटमेंट। और उसमें जो ऑपरेटर यूज होता है वो कौन सा है, इक्वल का साइन। तो मेथड क्या होता है कि Variable का नाम आप लेफ्ट साइड पे लिखते हैं, फिर इक्वल का साइन लिखते हैं और राइट साइड पे एक्सप्रेशन का साइन होता है। हमेशा ये सीक्वेंस और ये सिंटैक्स फॉलो होगा और इसमें आपके पास क्या आएगा, n equals to hundred, c equals to a, z equals to x minus, ये एग्जाम्पल्स हैं। अब इसमें Visual Basic में आपको स्टेटमेंट के एंड पे सेमी कॉलन नहीं लगाना होता, आप इसको ऐसे लिखते हैं। अब ये छोटा सा प्रोग्राम एक लिखा हुआ है, private sub command dim name as integer, dim marks as integer, name equals to Tariq Mahmood, marks equals to hundred, print name, print marks and sub. उसने इसी प्रोग्राम में बता दिए। ये आप प्रोग्राम लिखने का मेथड है। आप इस इंटरफेस को ओपन करते हैं और यहाँ पे इस तरह से प्रोग्राम लिख देते हैं। देखें Variable Declaration हुई है, वैल्यू असाइन हुई है और उसके बाद वो वैल्यूज़ प्रिंट हो गई हैं। अब यहाँ पे प्रिंट एफ भी नहीं लिखते या सी आउट नहीं लिखते प्रिंट करवाने के लिए, simple print name print marks, ये हमारे जो फॉर्म होगा उसके ऊपर उसको प्रिंट कर देगा। इसको हम प्रैक्टिकली भी करते हैं।
ओके, ये जो आपने पहले Declaration की है इसको एक्सप्लिसिट भी कहते हैं क्योंकि हम इसमें डायरेक्टली बता रहे हैं कि Variable की डेटा टाइप क्या होगी। अब जो हमारे पास इसमें दूसरी टाइप ऑफ Declaration होती है, assigning a value to a variable without specifying its type. अब आपने एक बहुत क्लियर चीज़ पढ़ी थी कि सी प्लस प्लस में और सी लैंग्वेज में कि जब तक आप डेटा को, Variable को डिक्लेयर नहीं करवाएंगे आप उसको यूज़ नहीं कर सकते। जहाँ पे भी यूज़ करना है उससे पहले डिक्लेयर ज़रूर करवाना है, लेकिन यहाँ पे ये ज़रूरी नहीं होता। आप विदाउट डिम स्टेटमेंट वेरिएबल्स को यूज़ कर सकते हैं। A variable can be declared without first declaring it with dim statement. और जब आप उसे डिम स्टेटमेंट के साथ डिक्लेयर नहीं करवाते और यूज़ करते हैं तो इसको आप इम्प्लिसिट Declaration बोलते हैं। कि इम्प्लिसिट Declaration क्या है कि डायरेक्टली इसको वैल्यू असाइन कर दें और वैल्यू को देख के उसे पता चल जाता है कि इसकी डेटा टाइप क्या होगी। मीन आप अपने प्रोग्राम में सिर्फ ये दो लाइंस भी लिख सकते हैं कोड में, n equals to Tariq Mahmood और प्रिंट एन। अब जब एन वो देखेगा और इक्वल्स टू तारिक महमूद देखेगा तो उसे पता चल जाएगा कि इसकी डेटा टाइप क्या है, स्ट्रिंग है। वो ऑटोमेटिकली उसको एज ए स्ट्रिंग स्टोर करके यूज़ कर लेगा। ओके, ये आपके पास Declaration है। अब हम इस प्रोग्राम को रन कर लेते हैं। I think आज के लिए इतना काफ़ी होगा, लेकिन आप लोग इसे डिटेल में पढ़ें। ये वही बातें हैं जो हम पीछे पढ़ के आए हैं। मैं Visual Basic को स्टार्ट करती हूँ ताकि हम इस प्रोग्राम को रन कर सकें। कि मे बी यहाँ पे कुछ आपकी बुक के कोड यहाँ पे डिफरेंट हों क्योंकि ये Visual Basic का वर्जन टेन है और आपकी बुक में सिक्स पढ़ाया जा रहा है। तो ये देखिए मैंने फॉर्म ओपन किया है जो आपको ओपन करना सिखाया हुआ है। अब यहाँ से मैं एक बटन सिलेक्ट करती हूँ और उस बटन को प्लेस कर देती हूँ। कोड जब आप लिखते हैं तो मोस्टली बटन्स के पीछे लिखते हैं, ठीक है। यहाँ से बटन मैंने सेलेक्ट किया है और बटन की प्रॉपर्टीज़ में जाके मैं टेक्स्ट सेलेक्ट कर देती हूँ। मैं इसे कर देती हूँ एग्जीक्यूट। इसने हमारे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना है तो मैंने इसे एग्जीक्यूट कर दिया है। अब मैं इस पर डबल क्लिक करूँगी तो ये देखें ये एक फॉर्म आ गया, प्राइवेट सब, ये जितना ब्लू में आपको लिखा हुआ नजर आया पब्लिक क्लास, ये सारे इसके कीवर्ड्स हैं। अब इसके अंदर हमने लिखना है डिम मार्क्स एस इंटीजर। वो देखें साथ साथ मुझे हिंट्स देता जा रहा है और जितने कीवर्ड्स हैं वो उनको ब्लू करता जा रहा है। अगर आप, मैं इस विंडो को थोड़ा छोटा करती हूँ ताकि आपको टेक्स्ट बड़ा नज़र आ जाए।
ठीक है, डिम मार्क्स एज इंटीजर। इसी तरह डिम देखें वो खुद मुझे ऑप्शन दे रहा है, मैं यहाँ से सिलेक्ट भी कर सकती हूँ और मैं खुद लिख भी सकती हूँ डिम ए वी जी एस। देखिए ये ऑप्शन साथ ही आती जाती हैं आपके पास इसमें। एस हमारे पास ये क्या है, सिंगल डेटा टाइप, आप लिख भी सकते हैं, यहाँ से सिलेक्ट भी कर सकते हैं और मैं यहाँ पे कर सकती हूँ डिम डिम नेम और हम इसके साथ ही डॉलर साइन लगा के ये मेथड भी, ठीक है, डिम एन। अब इसमें किसी में भी उसने एरर नहीं दी। अब ये जो ग्रीन अंडरलाइन आ रहा है वो ये कह रहा है अनयूज्ड, अभी तक हमने इन्हें यूज़ नहीं किया इसलिए। और मैं यहाँ पे कर देती हूँ मार्क्स इक्वल्स टू, लाइक 65, ठीक है, एवरेज इक्वल्स टू 0.65 और हमारे पास जो नेम है वो इक्वल, अब देखें स्ट्रिंग की यहाँ पे भी वही प्रॉपर्टी रहेगी अली कि हमारे पास बिल्कुल वैसे ही। अब देखें जैसे ये यूज़ हुए हैं वेरिएबल्स उसने ग्रीन हटा दिया है। अब इसके बाद मैं यहाँ पे नीचे प्रिंट करवाना है तो यहाँ पे लिखती हूँ प्रिंट मार्क्स, प्रिंट मार्क्स, ठीक है, और उसके बाद मैं लिखती हूँ प्रिंट। देखें यहाँ पे वो हमारी करेक्शन खुद ही करता जा रहा है अपने सिंटैक्स के अकॉर्डिंग। ये बहुत इजी हो जाता है, कन्वीनियंट इसीलिए कहते हैं। और प्रिंट हमने क्या करना है, नेम को मैंने ये सारे कर लिए। अब ये मैंने पूरा प्रोग्राम यहाँ पे लिख दिया है कि एक मैंने as integer as a single एक ये मैंने सिंबल के साथ की है और उसके बाद मैंने इनको प्रिंट करवा दिया है। आपका प्रोग्राम यहाँ से ये जो आपको एरो बटन नज़र आ रहा है डीबगिंग यहाँ से स्टार्ट होती है। ये फॉर्म देखें एग्जीक्यूशन फॉर्म में आया। मैं एग्जीक्यूट के बटन के पीछे मैंने कोड लिखा था, मैं इस पर क्लिक करूँगी तो ओके उसने हमें दिया है बैड फाइल नेम और नंबर। ओके अच्छा, यहाँ पे मे बी प्रिंट का मेथड डिफरेंट हो इसलिए हमें वो यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं दे रहा। मैं आपको यहाँ पे दूसरा आउटपुट मेथड यूज़ कर लेती हूँ, प्रिंट का मैं आपको फिर चेक करके बताऊँगी। मैसेज बॉक्स हम यूज़ कर लेते हैं और मैसेज बॉक्स में हमने मार्क्स प्रिंट करवाने हैं।
मार्क्स हमने प्रिंट करवाने हैं। अच्छा चलिए मैं आपको यहाँ पे सिर्फ मैसेज बॉक्स के थ्रू बता देती हूँ। इसको मैं दोबारा से रन करूँगी, एग्जीक्यूट करूँगी, तो ये विंडो एक अपीयर हुई है जिसमें मार्क्स और आगे 65 लिखा हुआ आ रहा है। ये एक मेथड है आउटपुट डिस्प्ले करवाने का, मैं सिर्फ आपको यहाँ पे वो बता रही हूँ। इसको हम बाद में डिटेल में भी हमने चैप्टर में नेक्स्ट पढ़ना है कि मैसेज बॉक्स क्या होता है और कैसे हम इसे डिस्प्ले करवाते हैं। इसी तरह आप इसके साथ बाकी चीज़ें भी डिस्प्ले करवा सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास बेसिकली एक छोटा सा प्रोग्राम हमने लिखा है जिसमें हमने Variable डिक्लेयर करना और उनको वैल्यू असाइन करना सीखा है। अच्छा, यहाँ पे ही अगर मैं इस डिम वाली स्टेटमेंट को रिमूव कर देती हूँ। अब मैं यहाँ पे एवरेज लिख देती हूँ और एवरेज को यहाँ पे हम प्रिंट करवा देते हैं। जो इम्प्लिसिट डेटा टाइप कही गई थी हम उसको average is not declare, it may be inaccessible due to its protection level. Okay, अब यहाँ पे हम इसे डीबग करते हैं कि उसने पुराने प्रोग्राम की आउटपुट मुझे दे दी है लेकिन नए को नहीं किया। अब इसने यहाँ पे इम्प्लिसिट Declaration नहीं की। अब ये भी चेक करना पड़ेगा कि सिक्स में ये टेन वर्जन में मेरे पास होती है या नहीं। लेकिन वहाँ पे जो हमें बताया गया था कि हम average equals to zero point six five लिखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली उसकी डेटा टाइप को गेस कर लेता है, जो यहाँ पे अब एज ए एरर आ रहा है जब मैंने यहाँ से इसकी इम्प्लीमेंटेशन को ख़त्म किया है। यानी दो एरर जो हमें पता चले हैं, प्रिंट और इम्प्लिसिट Declaration वाला, इसको मैं यहाँ पे चेक करके आपको बताऊंगी, लेकिन बाकी हमने उसको इम्प्लीमेंट किया है और ये हमारे पास एग्जीक्यूट हो गया है। अच्छा, इसमें अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो मुझसे क्वेश्चन कर लें। इसके बाद अब आगे जैसे जैसे हम चलेंगे मैं यहाँ पे साथ साथ आपको रन करके भी दिखाऊंगी और एक्सप्लेन भी करूँगी। अल्लाह हाफिज़।